Hello friends, welcome to GK study. तो आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो पुलिस कांस्टेबल की भर्ती की प्रतीक्षा कर रहे होंगे या फिर वेट कर रहे होंगे। तो उससे रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट अपडेट है जो कि आपके लिए अच्छी अपडेट भी नहीं हो सकती है। आगे बढ़ने से पहले देखिए, डिस्क्रिप्शन में एक फ्री ग्रुप का लिंक दिया गया है, पुलिस कांस्टेबल के लिए हमने शुरू किया है। तो जब तक एग्जाम नहीं होता आप उसे ज्वाइन कर सकते हो, कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन हम वहाँ पर शेयर करते रहते हैं। देखिए, अब जो है वो पुलिस कांस्टेबल की जो भी वेट कर रहे थे उसकी भर्ती में जो है वो थोड़ी देरी हो सकती है। थोड़ी नहीं, आप यही समझिए कि इलेक्शन के बाद ही आपकी भर्ती जो है वो शुरू हो सकती है। वैसे तो ये पहले भी पता था कि जो भर्ती होगी वो इलेक्शन के बाद होगी, बट ये जो है वो आपका यहाँ पर उम्मीद थी थोड़ी सी कि नोटिफिकेशन जो आउट हो जाएगा वो इलेक्शंस के पहले हो जाएगा, ठीक है, ताकि बच्चे जो है वो उसके अकॉर्डिंग तैयारी कर सकें और फिर जो है वो आगे जो आपकी भर्ती होगी वो इलेक्शन के बाद होगी। बट यहाँ पर जो नोटिफिकेशन वगैरह यानी कि जो पूरा प्रोसेस है वो यहाँ पर बोला जा रहा है कि पुलिस जो आपका होगा वो इलेक्शन के बाद ही होगा। और इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि इनके रूल्स जो आपके पुलिस कांस्टेबल के रूल्स हैं उसमें दोबारा से बदलाव किया जा रहा है, मतलब कि ये बदलाव ही करते रहते हैं रूल्स में, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हैं। बाकी मैं थोड़ा डिटेल में आपको बता देता हूँ कि हिमाचल में कांस्टेबल के 1226 पद भरने के लिए पुलिस भर्ती की प्रक्रिया में अब लोकसभा चुनाव के चलते देरी हो सकती है। आपको पता है ये इलेक्शन है, आचार संहिता भी लगने वाली है, तो भाई फिर तो कुछ होने नहीं वाला है, तो उसके बाद ही जो है वो प्रोसेस होगा। भर्ती नियमों में एक बार फिर संशोधन करने का फैसला होने के कारण इसमें देरी हो सकती है। सबसे बड़ा रीज़न यही है कि जो रूल्स हैं उसमें जो है दोबारा अमेंडमेंट किया जा रहा है, कुछ चेंजेस किए जा रहे हैं, जिसके कारण नोटिफिकेशन आने में भी आपकी देरी होगी। कैबिनेट की पिछली बैठक में Himachal Pradesh police department recruitment of constable rules में जो है वो संशोधन किया गया है। इससे पहले जो है वो कुछ टाइम पहले संशोधन हुआ था। इन 1226 पदों में से 870 पद आपको पता ही है कि मेल के हैं, दो सौ बानवे फीमेल के हैं, सत्तावन ड्राइवर के हैं। पहली बार पुलिस भर्ती में डोप टेस्ट हो रहा है और महिलाओं के लिए 30% जो है वो कोटा रखा गया है, लेकिन रूल्स में दूसरी बार बदलाव हो गया है। इस संशोधन पर प्रभावित पक, प्रभावित पक्षों से 15 दिन के भीतर आपत्तियां भी मांगी गई है। मतलब जो रूल्स में चेंजेस किए गए हैं, ठीक है, उसमें जो है वो दोबारा से आपत्तियां मांगी गई हैं। उसके बाद ही इसे फाइनल जो है वो प्रकाशित किया जाएगा, यानी कि फाइनल जो रूल्स और रेगुलेशन है अभी बनने बाकी है, ठीक है जी। तो इसका सिंपल सा यही जो है वो रिजल्ट हुआ कि लोकसभा चुनाव की आचार संहिता से पहले भर्ती की प्रक्रिया जो है वो शुरू नहीं हो पाएगी। अब क्या संशोधन हुआ है, इसमें क्या चेंजेस हो रहे हैं कि संशोधन के अनुसार अब स्पोर्ट्स कोटा के लिए डीजीपी खेल विभाग के नाम जो है वो स्पॉन्सर करने के लिए कहेंगे, ठीक है। मतलब डीजीपी को बोला जाएगा जो भी आपका खेल विभाग को नाम जो होगा, मतलब कि जो भी स्पोर्ट्स कोटे के से रिलेटेड होगा तो उनको नाम स्पॉन्सर करने के लिए बोला जाएगा। उसके अलावा संशोधित नियमों में डोप टेस्ट भी पुलिस विभाग को ही करना होगा। आपको ये तो पता ही होगा कि यहाँ पर एक तो पुलिस पुलिस डिपार्टमेंट है और ऊपर से जो आपका रिटन टेस्ट दिया गया है वो एचपीपीएससी को दिया गया है, ठीक है। तो एचपीपीएससी ने जो है वो प्रीवियस में मना कर दिया था कि भाई हम जो है वो ग्राउंड वगैरह तो करवाएंगे नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जो डोप टेस्ट है, डोप टेस्ट इस बार इंट्रोड्यूस किया जा रहा है कि भाई बंदा जो है वो नशे वगैरह तो नहीं करता है, वो सारी चीज़ें जो है वो यहाँ पर चेक की जाएंगी। तो वो भी काम जो है वो पुलिस डिपार्टमेंट को दिया गया है, ठीक है जी। तो पुलिस डिपार्टमेंट में पहली बार ये शामिल किया गया है और युवा जो है वो ड्रग का आदि तो नहीं है, ये सारी चीज़ें जो है वो डोप टेस्ट में आपको जो है वो यहाँ देखने को मिलेगी। फिजिकल टेस्ट पहले के अनुसार पुलिस विभाग ही करेगा और दस्तावेजों की छंटनी भी पुलिस विभाग को ही करनी होगी, यानी कि डॉक्यूमेंट की जो छंटनी होती है स्टार्टिंग में वो भी, और जो ग्राउंड होगा वो सारा जो है वो पुलिस के हथों जो है वो सौंपा गया है। नए नियमों के अनुसार मेडिकल एग्जामिनेशन भी पुलिस विभाग को ही दिया गया है, करेक्टर सर्टिफिकेट की वेरिफिकेशन भी पुलिस डिपार्टमेंट ही करेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो पुलिस डिपार्टमेंट को दी गई है। जो रिटन टेस्ट होगा वो सिर्फ आपका कंडक्ट करवाया जाएगा एचपीपीएससी के द्वारा, यानी कि उनका सिर्फ काम है आपका पेपर सेट करना, बाकी जो भी ग्राउंड से रिलेटेड प्रोसीजर होगा वो सारा कौन करवाएगा, वो आपका करवाएगा पुलिस डिपार्टमेंट। यहाँ पर लिखा भी गया है कि इन नियमों के अनुसार यह तय किया है कि फिजिकल टेस्ट और dope test, medical test police विभाग ने करना है, जबकि लिखित परीक्षा जो है वो राज्य लोक सेवा आयोग जो है वो करवाएगा। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी होनी है, ठीक है। और अभी फाइनल ड्राफ्ट आना बाकी है, उसके बाद आपको पता ही है कि अब जो इलेक्शन है उसके बाद ही आपका जो है यहाँ पर रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन और फिर जो है वो बाकी प्रोसीजर जो है वो शुरू किए जाएंगे। तो आपको जो है वो वेट करना पड़ेगा थोड़ा। ये छोटी सी अपडेट थी। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, पुलिस कांस्टेबल जो आपकी भर्ती होने वाली है उसके लिए ग्रुप बना है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप जाकर ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि आपकी थोड़ी थोड़ी तैयारी जो है वो साथ साथ चलती रहे। दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thanks for watching, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।